देखिए पहली बात तो इसका <clears throat> Lens Makers Formula नाम क्यों रखा गया? नाम से लग रहा है लेंस बनाने वाला। भाई जब लेंस की खोज की गई तो हमने उसके फायदे देखे कि लेंस तो बड़े काम की चीज़ है, उसके लिए माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप, हमारा चश्मा सब में लगाना शुरू कर दिया हमने, ठीक है। अब चश्मे में कैसे कब लगना हो, कब ज्ञान हुआ हमको नहीं मालूम, लेकिन हमको चूँकि हर काम के लिए एक ही लेंस से काम तो चलेगा नहीं, अलग-अलग फोकल लेंथ का होना चाहिए, अलग-अलग मटेरियल का होना चाहिए। तो हमको लेंस को जो बनाने वाले जो हों, बन, थे उनको बताना पड़ेगा ना कि इतना रेडियस का रखो, इतना फोकल लेंथ का रखो, इतनी, इतना एन रखो, वैल्यू देनी पड़ेगी ना। तो हमने कहा एक फार्मूला बना लें पहले। तो Lens Makers Formula मतलब हम focal length of the lens का फार्मूला बनाने जा रहे हैं। क्यों बनाने जा रहे हैं? इस वैल्यू को हम किसी दुकानदार को बताएंगे कि भैया ये फार्मूला है, ठीक है। अगर हम रेडियस मतलब जो भी प्रूफ होके आएगा वो बात की बात है, उसमें जैसे मान लिया पांच चीज़ें होंगी, पांच अननोन क्वांटिटी, तो चार हम उसको बता देंगे, पांचवी वैल्यू हमको अपने आप मिल जाएगी, ठीक है। तो Lens Makers formula में सबसे पहला हम बात करेंगे कॉन्वेक्स की ही यहाँ बात करनी है, कॉनकेव की बात नहीं करनी है, होता कॉनकेव भी है, ठीक है। तो उसमें पहले तो हम लेंगे कि जब लेंस के दोनों तरफ मीडियम सेम है तब क्या होगा, और लेंस के दोनों तरफ मीडियम अलग-अलग है तब क्या होगा। तो पहली बात करेंगे कि when both the side medium is same तब क्या कॉन्सेप्ट लगेगा। <clears throat> देखिए पहले हम ले रहे हैं कि when both the side the medium is same. अब इसको प्रूफ करने के पहले चलते हैं convex and concave spherical surface पे। हमने बताया था अगर कोई कॉनकेव मान लेते हैं, ये कॉनकेव है कि कॉन्वेक्स है, नहीं मतलब अगर इधर मीडियम है और इधर एयर है, कोई और मीडियम है, मतलब इधर मान लिया एन वन है और इधर एन टू है, ये ग्लास है यहाँ पर, कांच है यहाँ पर, और यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, कितनी डिस्टेंस पर रखा हुआ है, you distance पर रखा हुआ है, तो यहाँ पर लाइट गिरती थी और इसकी इमेज यहाँ कहीं बनती थी, याद है ना, we distance पर। हम्म, और इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर मान लेते हैं आर, ये हम मिरर नहीं बोल रहे हैं, कॉनकेव स्फेरिकल सरफेस, ये कॉनकेव है या कॉन्वेक्स है ये जानना चाहते हैं। ये कॉन्वेक्स है। कॉनकेव में क्या करते हैं, इधर से हम काट के निकाल लेते हैं ग्लास, इधर कांच होता है, इधर एयर होती है या रेयरर मीडियम होता है, ये कॉन्वेक्स है। तो बताइए अगर लाइट एन वन से एन टू में जा रही है, you distance पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और we distance पे इमेज बन रही है, तो इसका जो फार्मूला बनता था वो क्या था, नहीं याद है, N two upon V minus N one upon U is equal to N two minus N one upon R. याद है? बोले हाँ ये तो याद है, अब याद आ गया, याद आ गया ना। लाइट कहाँ से कहाँ जा रही है? एन वन से एन टू में जा रही है, तो पहले एन टू लिखा जाएगा और एन टू के नीचे इमेज की डिस्टेंस लिखी जाएगी। ये ध्यान रखिएगा, इसका इस्तेमाल हम करेंगे। अब हम प्रूफ करने जा रहे हैं कि Lens Maker's formula किसके लिए, फॉर कॉन्वेक्स लेंस के लिए प्रूफ करने जा रहे हैं। कॉन्वेक्स लेंस के लिए प्रूफ नहीं करने जा रहे, निकालने जा रहे हैं। कॉन्वेक्स लेंस के लिए प्रूफ करने जा रहे हैं। कब? जबकि दोनों तरफ मीडियम सेम है। पहले हम रफ डायग्राम बनाते हैं। ये लेंस ऐसे बनना है, ठीक है। इसमें कितने सरफेस हैं बाद में बनाइएगा। इसमें कितने सरफेस हैं? दो सरफेस हैं, एक पहला वाला एक दूसरा वाला। हम दोनों सरफेस को एक साथ नहीं बनाएंगे। और चूंकि ये thin lens formula कहलाता है, ये कैसा है? Thin lens formula. यानी लेंस यहाँ पर कैसा है? थिन की स्पेलिंग ये नहीं होती है, T H I N, thin lens का फॉर्मूला हम बताने जा रहे हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान से, सावधान। हमने कहा कि सपोज ये है कॉन्वेक्स लेंस का पहला सरफेस, ठीक है, ये पहला सरफेस है और यहाँ पर है ग्लास, अंदर कांच होगा ना यहाँ पर, बाद में सरफेस कंप्लीट करेंगे। और इधर का रिफ्रेक्टिव इंडेक्स क्या है? एन वन, और लेंस के पदार्थ का इंडेक्स है एन टू। पहले सरफेस से, और पहले सरफेस का सेंटर इधर कहीं होगा सी वन, और पहले सरफेस का रेडियस आर वन। पहले सरफेस से you distance पर एक पॉइंट ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, यहां से लाइट गिरी, ठीक है, और यहां पर एक नॉर्मल है, कहां से उतर जाएगा? पहले सरफेस के सेंटर से उतर जाएगा। तो लाइट नॉर्मल की ओर झुक गई और झुक करके यहां कहीं आकर के मिल गई, और यहां पर इसकी क्या बन गई? इमेज I dash, ठीक है। और पहले सरफेस से इसकी डिस्टेंस कितनी है? We dash. Diagram समझ में आया कि नहीं आया? और तो आप क्या लिखेंगे कि let a point object, point object O is placed at distance u, कहां से? From first surface P one, first surface P one. तो आपको ये नहीं बताना है कि लाइट गई और नॉर्मल मिला और हाय कैसे उधर जाके मिल गई, नहीं। पी वन ने इमेज कहाँ बना दिया? I dash पे।
It makes it its image, it makes its image कहाँ पे, at I dash, at distance V dash, at distance V dash कहाँ से, फ्रॉम पी वन, ठीक है। <clears throat> अब लाइट एन वन से एन टू में गई है, ध्यान रखिएगा, एन वन से एन टू में गई है, ठीक है। तो आपका जो मिरर फार्मूला होता है, मिरर नहीं, रिफ्रैक्शन फार्मूला होता है, by refraction formula, by refraction formula क्या होता है, क्या बताया गया अभी हमने बताया दो मिनट पहले, N two upon V minus N one upon U is equal to N two minus N one upon N two upon V बोले तो एन टू बोले तो लाइट जिस मीडियम में जा रही है तो एन टू में ही जा रही है ना, तो क्या आएगा एन टू अपान वी बोले तो V dash minus N one upon U is equal to N two minus N one upon R one. ये पहले सरफेस की कंडीशन समझ में आ गई, पहुंचे यहाँ तक। देखिए यहाँ पर हम जब एन वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिखते हैं ना तो वो अपने आप एब्सोल्यूट इंडेक्स होता है, यानी एयर के रेस्पेक्ट में है, ठीक है, समझ में बात नहीं आई। अब देखिए इस I dash को किसने बनाया, पहले से ये बात में देखिएगा, उसमें यहाँ पर बना हुआ है, इस I dash किसने बनाया, पहले सरफेस ने। अब यहाँ पर तो सेकेंड सरफेस भी है, ऐसे सेकेंड सरफेस है। देखिए यहाँ हुआ क्या एक्शन है, I dash second surface के लिए ये पी टू सरफेस है और उसकी लंबाई कितनी है टी, इसकी थिकनेस टी है। बाद में हम क्या कहेंगे, टी को इग्नोर करेंगे। पहले क्यों नहीं इग्नोर किया, अगर हम पहले ही टी को जीरो मान लेंगे तो दो सरफेस का कॉन्सेप्ट ही नहीं रहेगा, एक सरफेस हो जाएगा। तो हमने कहा पी टू के लिए I dash किसका काम करेगा, ऑब्जेक्ट का। कैसा ऑब्जेक्ट, वर्चुअल ऑब्जेक्ट। तो I dash acts, I dash acts as virtual object, virtual object किसके लिए, फॉर पी टू। तो पी टू को इसका फाइनल इमेज बनाना है। अब एक क्वेश्चन आता है, बाद में करिएगा। देखिए यहां पर जब लाइट गिरी है ना, ये लाइट यहां आ रही है, सावधानी से देखिए जरा, जब लाइट यहां पर आई है तो सेकेंड सरफेस मिल चुका ना इसको। भाई हम तो सेकेंड सरफेस को एब्सेंट कर दिए थे, तब लाइट वहां जाके मिली, लेकिन जैसे लाइट इसके अंदर एंट्री की होगी ये सरफेस मिल गया होगा ना, तो ये अब पूछेगा ना काहे कहाँ जा रही हो। तो यहाँ पर जब लाइट गिरी होगी तो यहाँ पर एक नॉर्मल खींचा होगा, कहाँ से जाएगा, centre of curvature C two से। और ये लाइट अब एन वन में दोबारा जा रही है ना, क्योंकि दोनों तरफ मीडियम का इंडेक्स क्या है एन वन, तो लाइट यहाँ से ऐसे टर्न हो जाएगी और यहाँ पर कहीं फाइनल इमेज बन जाएगा जिसकी सेकेंड सरफेस से दूरी कितनी है वी। नहीं समझे? लेकिन लिखेंगे हम कैसे, एक्चुअली में I dash नहीं बनता, I dash बनता ही नहीं है, बनता है फाइनल आई है, लेकिन हम पहले सेकेंड सरफेस को क्या कर रहे हैं, एब्सेंट कर रहे हैं, और पहले सरफेस से उसका इमेज बना रहे हैं, और फिर हम कह रहे हैं कि सेकेंड सरफेस के लिए I dash किसका काम करता है, वर्चुअल ऑब्जेक्ट का, और सेकेंड सरफेस इसका इमेज कहाँ बनाता है, आई पर। तो आप लिखेंगे I dash acts as virtual object for P two, it makes it final image, it makes its final image, final image at I. तो by refraction formula, by refraction formula क्या फॉर्मूला होता है, N two upon V. Light कहाँ से कहाँ जा रही है, लाइट एन टू से एन वन में जा रही है, यहाँ एन वन से एन टू में गई है, यहाँ एन टू से एन वन में जा रही है, तो यहाँ पर एन वन अपान वी आएगा ना, N one upon V minus N two upon U बराबर N one minus N two upon R आएगा ना। अब देखिए <clears throat> एन वन वी क्या है, इमेज की दूरी, सॉरी एन वन आएगा ना, लाइट एन टू, हाँ ठीक है, मतलब ये होता है एन, हाँ ठीक है, तो वी यहाँ पर वी है माइनस एन टू, यू क्या है, सेकेंड सरफेस से ऑब्जेक्ट की दूरी क्या है, वी डैश माइनस टी। आपने तो यहाँ से वी डैश मानी है ना, फर्स्ट सरफेस से, आप तो यहाँ से दूरी ले रहे हो, तो आएगा V dash minus T is equal to N one minus N two upon R two. अब आप कहेंगे as T is zero because it is a thin lens, so T को हम नेग्लेक्ट कर देंगे, तो आएगा N two upon N one upon V minus N two upon V dash is equal to N one minus N two upon R two, equation number two. अब देखिए एक्चुअल में आपकी जो पॉइंट ऑब्जेक्ट ओ है ना, उसका इमेज कहाँ बन रहा है, आई पर। I dash को हमको हटाना पड़ेगा बाद में, यानी वी डैश को हमको गायब करना पड़ेगा। तो गायब करने का तरीका क्या होता है, अगर इन दोनों इक्वेशंस को देखें, पहले और दूसरे को, तो अगर दोनों को ऐड कर दोगे तो N two upon V dash cancel हो जाएगा ना। ऐड कर दो, एडिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो N two upon V dash cancel हो जाएगा, क्या आएगा N one upon V minus N one upon U is equal to N one minus, यहाँ पर आएगा N two minus N one upon R one plus N one minus N two upon R two. पहुँचो यहाँ तक, ये आर टू है। पर एग्जाम में आएगा आपके कि, अ, what is lens makers formula, prove the lens makers formula, या आपसे कहेंगे refraction formula for the thin lens.
ठीक है, तो वो ये तो करना पड़ेगा ना कि ये क्या है। बोले ये है, ये हाँ है जो किताब में है वही है, ये ये है, ये ये है। अब कुछ लोग डायग्राम कैसे बनाते हैं, वो ऐसे बनाते हैं, ऐसे देखिए हम, हम बना नहीं पाते, गंदा गंदा बना रहे हैं। वो कैसे बनाएंगे, ऐसे ये देख रहे हैं, ऐसे बनाएंगे, फिर ये ऐसे ले जाएंगे, फिर ये ऐसे ऐसे यू बनाएंगे, मतलब ये डिजाइन ऐसे बनाते हैं जैसे बना हुआ है, जिस स्टेप में बना उसी स्टेप बनाइए तो डायग्राम बन जाएगा। हमारा भी ठीक है, ठीक ही ठाक बना है। अब जरा देखो, थोड़ा इसको अमेंडमेंट कर लेते हैं, सावधान, ऊपर हो गया ना इधर, अब थोड़ा सा चेंज करते हैं, देखो ध्यान से। अब आप ये तो अंडरस्टूड है कि जो एन टू है ना वो आपका लेंस का मटेरियल है, तो वो डेंसर होगा, बाहर रेयरर होगा, तो यानी कि ये N two minus N one तो पॉजिटिव वैल्यू है, लेकिन N one minus N two negative value है। अगर यहाँ से माइनस कॉमन ले लें, इधर देखिए, तो ये क्या बन जाएगा, N two minus N one, और कॉमन ले लेंगे तो आएगा N one upon V minus N one upon U is equal to N two minus N one common. यहाँ क्या बचेगा, one upon R one minus one upon R two. हम जानबूझ के इस डायग्राम को फिर रब नहीं कर रहे हैं। अब एन वन से डिवाइड कर दो तो क्या आएगा, one upon V minus one upon U is equal to N two upon N one minus one, one upon R one minus one upon R two. इसको आप एन मान सकते हैं। जैसा लाइट फर्स्ट मीडियम से सेकेंड मीडियम में जाती है तो आप refractive index one N two लिखते हैं ना, तो वन एन टू को आप क्या लिख सकते हैं, N two upon N one, याद है। अगर लाइट वाटर से ग्लास में गई तो आपको डब्ल्यू एन जी लिखते हैं, इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए एन जी अपान, ये एन को आप म्यू लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आज एन हमको अच्छा लग गया, एन लिख दिया, चूंकि हम लोग तो बचपन में एन पढ़े हैं, बड़े होते होते म्यू हो गया, तो अब म्यू पढ़ लो, क्या दिक्कत है। तो इसको एन मान सकते हैं, तो ये आ जाएगा one upon V minus one upon U is equal to N minus one, one upon R one minus one upon R two. Equation number इसको फिलहाल थ्री डालिए। इसको पहचानते हैं आप? बोले हम नहीं पहचानते। नहीं हम नहीं पहचानते हैं, अभी वहां नहीं पहुंच रहे हैं, अभी तो फोकल लेंथ की बात हो रही है। आपको पावर तो बात में फोकल लेंथ पहले निकालनी पड़ेगी ना। देखो ध्यान से, ये हम नहीं जानते। अगर you infinity हो जाए, यानी लाइट कहाँ से आ रही है, इनफाइनाइट से। इनफाइनाइट से आने वाली लाइट को प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल माना जाता है, ठीक है। तो यानी तब इसके बाद लाइट कहाँ पर जाके मिलेगी, फोकस पे। तो v बराबर क्या हो जाएगा, एफ। मालूम है ना कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आने वाली लाइट आफ्टर रिफ्रैक्शन फोकस से जाकर के मिलती है।
सो बाई इक्वेशन थ्री क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon F is equal to N minus one, one upon R one minus one upon R two. ये Lens Makers Formula है, यही आपका Lens Makers Formula है। अच्छा, अगर इक्वेशन थ्री और फोर को कंपेयर कर दो तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U proof हो गया, ठीक है। तो बाई इक्वेशन थ्री एंड फोर हम ये भी लिख सकते हैं, by equation three and four one upon F is equal to one upon V minus one upon U भी लिख सकते हैं। ये Lens Makers Formula है, इसको ध्यान से समझ लीजिएगा। इस पर न्यूमेरिकल हंड्रेड प्लस हंड्रेड परसेंट आता है, टू हंड्रेड परसेंट। कंसेप्ट क्या है, ये लेंस मेकर्स कहाँ से बन गया, सुनिए ध्यान से। हमें लेंस की ज़रूरत है ना, तो लेंस की पावर हमको मालूम है, हमको इतनी पावर का लेंस चाहिए। पावर बोले तो पावर का मतलब होता है कि कोई भी लेंस किसी भी लाइट को कितना बेंड कर देगा, वो उसकी पावर होती है, ठीक है। मैं बड़ा पावरफुल हूँ, बड़ों बड़ों को झुका देता हूँ, ऐसा बोलते हैं ना पिक्चरों में, तो झुकाना यानी कि ज़्यादा पावर होना, ठीक है। तो ज़्यादा पावर है ज़्यादा झुकाना। और देखिए अगर कोई लाइट को ज़्यादा झुका देगा तो उसकी फोकल लेंथ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो पावर ज़्यादा तो फोकल लेंथ कम, इसीलिए एक डेफिनेशन क्या दी जाती है कि फोकल लेंथ का रेसिप्रोकल होता है, ये फिजिकल डेफिनेशन है। ज़्यादा झुक गया मतलब फोकस कम अपने आप हो जाएगा, ठीक है। तो अब हमको पावर मालूम है किस पावर का लेंस चाहिए। हमने कहा भैया ये मटेरियल है, ये इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, बना के दे दो। तो वो क्या करेगा, एक सांचा बनाएगा, जैसे वो गुजिया बनाई जाती है दीपावली में, होली में, ठीक है। वो रेडियस सेट करेगा इसका, इसका करेगा रेडियस सेट, और दोनों का ऐसे कर देगा, बीच में ग्लास भर देगा पिघला करके, और थोड़ी देर ठंडा कर देगा, बन गया लेंस। तो वो क्या सेट करेगा, आर वन आर टू को सेट करेगा। अच्छा, बहुत टाइप के उसके पास मटेरियल होंगे तो एन भी सेट कर देगा, यहाँ पर कौन सा एन यूज होने वाला है। अगर एन गिवन होगा तो R one R two set कर देगा, ऐसा सेट करेगा तो फोकल लेंथ आपकी रिक्वायर्ड मिल जाए। समझ में एक बात। तो ये Lens Makers Formula कब आया है, when both the side have the same index, same refractive index. ये एयर भी हो सकता है, ये एयर भी हो सकता है, ठीक है, तो उसमें कंफ्यूज ना होइएगा। अब हम बात करने जा रहे हैं कि अगर दोनों तरफ इंडेक्स अलग-अलग है तब क्या होगा, तो प्रूफ का पैटर्न वही होगा, नोट करिए। नहीं क्या, नहीं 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 वो नहीं हो पाएगा। प्रूफ कैसे करोगे इसको भाई? देखिए अगर आप n upon V minus one upon U, N two upon V minus N one upon U is equal to N two minus N one upon R proof करोगे तब साइन लगाओगे। हम वो प्रूफ कराए कराए फॉर्मूला यूज कर रहे हैं ना, वो फॉर्मूला ऑलरेडी हमने प्रूफ कर दिया है, इसलिए यहाँ पर वो साइन कन्वेंशन नहीं लगाएँगे, डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देंगे, क्योंकि वो फॉर्मूला ऑलरेडी जब प्रूफ होके आया था तो साइन कन्वेंशन से आया था। या तो आप देखिए पहला सरफेस लीजिए, ले लिया, इसके बाद इसको प्रूफ करो जैसे पीछे आपने प्रूफ किया था, वो नहीं, यहाँ से आप परपेंडिकुलर खींच करके किया था आपने टेन थीटा लगा करके, वो प्रूव करिए आप वहाँ पर स्नेल्स का लगा करके, तब आप साइन लगाएंगे वहाँ पर। वो ऑलरेडी हमने प्रूव्ड फार्मूला यूज़ किया यहाँ पर, ठीक है। लेकिन जब न्यूमेरिकल लगाएंगे तब आप साइन रखेंगे यहाँ पर, जब न्यूमेरिकल लगेगा, ठीक है, नोट करिए। अब अगला है कि भाई अगर दोनों तरफ मीडियम डिफरेंट है तब, यानी इधर का इंडेक्स एन वन, लेंस का एन टू और तीसरे का एन थ्री, तब क्या करेंगे, प्रूफ वही होगा। आप सुनिए ध्यान से, ये पहला सरफेस है ना, पहले सरफेस ने क्या किया, पॉइंट ऑब्जेक्ट ओ का इमेज कहाँ बनाया, I dash पे। लाइट किधर से किधर जा रही है, एन वन से एन टू में जा रही है, तो फॉर्मूला क्या लगेगा, N two upon V dash minus N one upon U is equal to N two minus N one upon R one. समझ में आई बात, पहला इक्वेशन। फिर आपने क्या कहा कि I dash क्या होगा, इसका जो सेकेंड सरफेस है उसके लिए वर्चुअल ऑब्जेक्ट का काम करेगा, और सेकेंड सरफेस क्या करेगा, I dash का इमेज कहाँ बना देगा, आई पर। अब लाइट कहाँ से कहाँ जा रही है, एन टू से एन थ्री में जा रही है, तो क्या आएगा, ये किसके लिए था, for first surface, for first surface के लिए। अब बात करेंगे फॉर सेकेंड सरफेस, क्या होगा, N three upon V minus N two upon V dash minus T. भाई सेकेंड सरफेस से जो ऑब्जेक्ट की दूरी है उसमें ये को हटाना पड़ेगा ना। अब आप कहेंगे वो तो नेग्लिजिबल है, वो बाद में है। जब आप दो सरफेस की बात कर रहे हैं तो उनके बीच सेपरेशन तो लेना पड़ेगा ना। Is equal to light N two से एन थ्री में जा रही है, तो N three minus N two upon R two. बाद में आप कहेंगे because it is very thin so neglecting T, तो this will come N three upon V minus N two upon V dash. ये हम मान के चल रहे हैं कि पिछला वाला प्रूफ आपको समझ में आ गया होगा, उसी को यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर, N three minus N two upon R two. अब देखिए चूंकि we dash को हटाना है तो दोनों को ऐड कर दो, adding equation two and three, one, one and equation, adding equation one and two, तो ये कट जाएगा, ये क्या आएगा, N three upon V minus N one upon U is equal to N two minus N one upon R one plus N three minus N two upon R two. यहाँ पर और कोई प्रूफ नहीं होगा, यही रिजल्ट है, ठीक है। अगर कोई वैल्यू दी हुई होगी तो यहाँ पर हम पुट कर देंगे। तो ये आपका फार्मूला है। जब हम डायग्राम बना रहे थे तो एक बात आपने नहीं पूछी हमसे, सुनिए ध्यान से। हमने कहा कि पहला सरफेस ये है, जरा सावधान, पहला सरफेस ये है और ये पॉइंट ऑब्जेक्ट है, यहां से लाइट गई और पहले सरफेस ने इसकी इमेज यहां बना दी, यही हमने कहा ना। जैसे आपने देखा होगा जब हेयर कटिंग सैलून जाइए, अब, अब, अब ये लोग तो जाते हैं वो उसको कुछ नाम चेंज कर, उसका क्या क्या कहते हैं, ब्यूटी पार्लर कहते हैं, और हम लोग ब्यूटीफुल होने के बावजूद भी हम जाते हैं तो हेयर कटिंग सैलून और वो नौवा <laughs> नाई। तो जब पहले क्या होता है, ये आप बैठे हुए हैं, इधर देखिए आपके सर की इमेज पीछे बनती है, ऐसे पीछे एक शीशा लगा होता है, और वो इमेज सामने वाले शीशे पे आपके लिए वर्चुअल ऑब्जेक्ट काम करती है। फिर ये इमेज सामने दिखती है, तब मुझे लगता है मेरे पीछे भी कोई बैठा हुआ है, या तो हम दिख नहीं रहे, तो मेरा अपत बाद में पता चलता है कि मेरी इमेज की इमेज बन रही है। इसलिए बहुत सारे लग रहा है सर में जैसे वो मटकी उल्टी रख दी गई हो, ऐसा लगता है, इसकी उधर उसकी इमेज इधर, सो मैनी ऐसा लगता है। जैसे जब कोई फोटोग्राफर फोटो खींचता है तो खोपड़ी पीछे मत होगी ना, अब सामने आके फोटो खींच। सुनो ध्यान से, इधर देखिए, जब सेकंड सरफेस हमने खींचा, एक मिनट, तो इस ऑब्जेक्ट, इस ये सेकंड सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, तो नियमतः सेकंड सरफेस को इसकी इमेज इधर बनाना चाहिए था, नहीं बनाना चाहिए था, उधर ही क्यों बना दिया हमने? सही कहा ना मैंने? जब मैं नहीं, वो एक अलग चीज है। जब मैं कह रहा हूं कि इस सरफेस ने इस ऑब्जेक्ट का इमेज यहां बनाया, इस सरफेस के लिए ये एज ऑब्जेक्ट काम कर रहा है, तो सेकेंड सरफेस इसका इमेज यहां बना दे, बनाना चाहिए ना डायग्राम के हिसाब से। देखिए दो चीजें हैं, एक तो सेकेंड सरफेस ये इमेज यहाँ बनेगी नहीं, पहली बात तो समझ लीजिए, तो वर्चुअल सब कुछ है। क्यों? क्योंकि ये इमेज कब बनेगी? जब सेकेंड सरफेस एब्सेंट हो, क्योंकि लाइट जैसे ही यहाँ पहुंचेगी ना, कौन मिलेगा इसको रास्ते में? Second surface. ये फट से अपना नॉर्मल खींचेगा और उठा उठा के यहाँ पर पटक देगा, जाओ यहाँ इमेज बना देगा। अच्छा, पटक वर्ड दोनों कॉमन हो गया, same word I have use, very good, coincident. समझ में बात नहीं आई। दूसरी बात समझिएगा, हमने बताया था कि जब यहाँ पर लाइट गिरी थी तो हमने कहा देखिए दो चीज़ें हैं, ये नॉर्मल है ना, लाइट नॉर्मल की ओर झुकी, तो अगर हम पीछे बढ़ा दें तो इसका इमेज यहाँ भी बन रहा था और इसका इमेज यहाँ बन रहा था, दोनों तरफ बन रहा था, याद है? जब कॉन्वेक्स सरफेस की हम बात कर रहे थे, लाइट को हल्का सा नॉर्मल की ओर झुका रहे थे, तो हमने कहा अगर पीछे बढ़ा दो तो आपकी इमेज यहाँ भी बनेगी और इमेज यहाँ भी बनेगी, ये रियल इमेज होगी, ये वर्चुअल इमेज होगी। जब हम सेकेंड सरफेस की बात करेंगे तो इसके द्वारा जो इमेज बनेगी रियल वो इधर बनेगी। जब सेकेंड सरफेस लेंगे तो अगर इसने इसका इमेज यहाँ बना दिया तो इमेज अल्टीमेटली बन किसकी रही है? ओ की। तो अगर ये इमेज I dash की इमेज इधर बनेगी तो ओ के लिए वो रियल इमेज नहीं होगी, इसलिए हमको उधर ही बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो दो कारण इसके हैं। तो ये आपने चूंकि क्वेश्चन नहीं पूछा इसलिए हमने पूछ दिया। तो ये Lens Maker's Formula है, इसको मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट दमाद of the board examination and examiners loves it, जो भी इसका, इसका आप महिमा मंडन कर सकते हैं बिल्कुल इसको, हाँ समझ लीजिए, मतलब जैसे वृंदावन का कन्हैया वैसे फिजिक्स का Lens Maker's Formula, हाँ सेम है, कर लीजिए इसको।